और उनके साथ जो अन्य गिरफ्तार यहां पर हुए हैं उन्हें 5 दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा गया है। ये जानकारी इस समय पर हमारे बीच में सामने आ रही है। तो आप इस लाइव स्ट्रीम को शेयर भी जरूर करिए अधिक से अधिक, और ये डिटेल्ड जानकारी हम आपके साथ यहां पर साझा भी करने वाले। देखिए, हुआ यूं कि कल शिमला में जो है वो एक धरना प्रदर्शन किया गया, एक आंदोलन जो है वो किया गया और इनका कहना था कि भाई सरकार ने नोटिफिकेशन तो निकाल दी, लेकिन जो एक्ट बनना चाहिए था वो नहीं बनाया गया और उसको लेकर के वो शिमला में पहुंचे। पहले से ही जो है वो उन्होंने चेतावनी सरकार को देकर रखी थी और रात से ही जो है वो उन्होंने कूच कर दी शिमला की तरफ। विभिन्न जगहों पर पुलिस के साथ झड़प देखने को मिली और जो शिमला का सिनेरियो था वो भी अपने आप में देखने लायक था। वहां पर पत्थरबाजी भी सामने आई, वहां पर पुलिस वाले भी जख्मी हुए, कम से कम 8-9 के आसपास जो है वो पुलिसकर्मी जख्मी हुए और एक की आंख पर भी जो है वो चोट लग गई थी। वो वीडियोस भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे थे। और फिर सुबह के समय एक खबर आती है कि रुमित सिंह ठाकुर और उनके साथियों को यहां पर गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि उससे पहले वो देर रात जो है वो शोघी में रुके थे। उन्होंने देर रात लाइव एक किया जिसके माध्यम से उन्होंने जानकारी साझा की, लेकिन उससे पहले दिन में यह हुआ कि रुमित सिंह ठाकुर ने नई पार्टी बनाने की जो है वो घोषणा कर दी कि हिमाचल प्रदेश में नई पार्टी बनाई जाएगी, 68 के 68 विधायकों को उखाड़ कर फेंका जाएगा और यहां पर जो जिसकी डिमांड कर रहे वो यहां पर पूर्ति की जाएगी। हालांकि इस पर भी जो है वो बहुत से लोग सहमत हुए, बहुत से लोग सहमत नहीं हुए। बहुत से लोगों ने कहा कि हमें राजपूती चाहिए, राजनीति नहीं चाहिए और धीरे धीरे लोग वहां से खिसकने भी लगे, लेकिन काफी तोड़फोड़ भी हुई, लोगों की पर्सनल गाड़ियां भी उसमें टूटने की जो है वो खबर आ रही है, पुलिस के व्हीकल्स भी जो है वो टूटे, साथ ही में पुलिस वाले भी घायल हुए, धक्का मुक्की और ये सारी चीजें देखने को मिली। और इस पे हुआ यूं कि भाई देर रात वो शोघी में पहुंचे, उन्होंने लाइव किया, वो अपने संगठन से जुड़े हुए लोगों से जुड़ना चाहा उन्होंने, वो और मदन ठाकुर वहां पर मौजूद थे। उस समय पर रुमित सिंह ठाकुर ने कहा कि भाई अगर जरूरत पड़ी तो वो शस्त्र भी उठाएंगे, उनके पूर्वजों ने भी शस्त्र उठाए थे और अगर उन्हें जरूरत पड़ी तो वो भी यहां पर शस्त्र उठाने से गुरेज नहीं करेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि भाई वो और मदन हिमाचली, जैसा कि दिन, माफ कीजिएगा, मदन ठाकुर, जैसा कि दिन के समय में बताया जा रहा था कि भाई अब दो फाड़ हो गए हैं, उन्होंने कहा कि भाई हम अंतिम समय तक यहां पर दो फाड़ नहीं होंगे, चिता पर ही जो है वो हम एक दूसरे से अलग होंगे, तब तक हम अलग यहां पर नहीं होने वाले हैं। और उसके बाद शायद से पुलिस ने उन्हें ट्रेस किया, ट्रैक किया और उन्हें सुबह के 3 से 4 बजे के आसपास गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें कि बड़े नाम जो सामने आ रहे वो रुमित सिंह ठाकुर का है, मदन ठाकुर का है और साथ ही में एक गौरव करके हैं, उनका यहां पर जो है वो नाम सामने, गौरव नहीं दीपक है मेरे ख्याल से, उनका नाम यहां पर सामने आया है।
और उन्हें यहाँ पर गिरफ्तार करके बालूगंज ले जाया गया। साथ ही में उन्हें फिर कोर्ट में यहाँ पर पेश किया गया। कोर्ट की क्या यहाँ पर स्टेटमेंट रही है, क्या कुछ पूरी बातें रही है, वो भी आपके साथ हम यहाँ पर बताते हैं कि किस आधार पर उन्हें यहाँ पर पुलिस रिमांड पर भेजा गया है। पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा गया है और ये उपद्रव मचाने और पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचाने को लेकर के जो है वो ये यहाँ पर एक्शन लिया गया है। दीपक चौहान जो तीसरे यहाँ पर है गिरफ्तार, तो ये आज इन्हें पुलिस ने जो है वो इन तीनों को कोर्ट में पेश किया, जहाँ पर पाँच दिन के रिमांड पर इनको जो है वो भेज दिया गया है। और कोर्ट में जो तर्क दिया गया है वो ये है कि इनके पास मौजूद हथियारों को रिकवर करने व आंदोलन को क्यों उग्र किया गया, इसके कारण जानने के लिए जो है वो इनको रिमांड पर ले जाना एक तरह से जरूरी था, या इस तरह की चीजें यहाँ सामने आई है। डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी के समक्ष जो है वो इन्हें कोर्ट में रखा गया और उन्होंने ये अपना पक्ष रखा है और पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर इन्हें भेज दिया गया है। रात एक बजे इन्हें शोगी से जो है वो गिरफ्तार किया गया, बालूगंज थाना में इन्हें रखा गया और पहले मामले के तहत पुलिस ने आईपीसी की धारा 307 भी जो है वो इन पर लगाई है और पुलिस की बेहद सी धाराएँ एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ सात सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुँचाने का मामला दर्ज है। इसके अलावा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, तीन सौ इकतालीस, एक सौ अट्ठासी की आईपीसी भी इन पर लगाई गई है। तो ये यहाँ पर बहुत सी धाराएँ इन लोगों पर लगी है और क्यों वो लगी है ये भी आपको यहाँ पर भली भांति पता है। और अब पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर इन्हें यहाँ पर भेजा गया है। आप क्या इस पर अपनी प्रतिक्रिया देना चाहते हैं वो भी आप बताएँ। साथ ही में रुमित सिंह ठाकुर की पत्नी जो है वो भी आज सुबह लाइव आई थी, उन्होंने बहुत सी बातें कही है कि भाई उनको ये आवाज उठाने की सजा यहाँ पर मिल गई है। उन्होंने ये जानकारी सुबह भी साझा करी कि भाई उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और अब आगे क्या होगा क्या नहीं होगा ये देखना होगा। हालाँकि ये अब तय है या हम कह सकते हैं इस पर मुहर है कि भाई पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर इन तीनों को भेजा गया है और जिसमें कि रुमित सिंह ठाकुर है, मदन जी इसमें शामिल है और साथ ही में एक और नाम है जो हमने आपके साथ साझा किया, दीपक चौहान, ये पदाधिकारी है। और कल जो पूरा सिनेरियो शिमला में हुआ उसकी एवज में ये यहाँ पर फैसला लिया गया है। आपके कमेंट्स में यहाँ पर जानना चाहूँगा आप इस पर क्या प्रतिक्रिया देते हैं। राज, रंजन, राजन कलवान कह रहे हैं सही किया, जय श्री राम, जो नुकसान हुआ उसका मुआवजा भी लिया जाए, महेंद्र यहाँ पर कह रहे हैं। ठाकुर सौरभ चौहान कह रहे हैं बहुत गल, गलत कर रही है सरकार और पुलिस। ओके, जयराम ठाकुर का दिमाग खराब हो गया, राजपूत दीपक चौहान यहाँ पर कह रहे हैं। और सीमा जी कह रहे हैं राम राम जी। और क्या कुछ आप कहते हैं यहाँ पर इस पर बताएँ, क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि भाई प्रदेश की जनता इस पर क्या सोच रही है। और जो देवभूमि पार्टी की उन्होंने बात कही है, आप उससे कितना इत्तेफाक रखते हैं, आपको क्या लगता है कि क्या उसके कोई मायने, उसका कोई वजूद बन पाएगा?
अनिल चिंता कह रहे हैं बिल्कुल गलत ये हुआ है यहां पर। अच्छा जी, और nobody above the law Keshav Kumar यहां पर कह रहे हैं, ये बिल्कुल सही है, बात तो आपकी बिल्कुल सही, बिल्कुल जायज है। कानून से ऊपर कोई नहीं है, कानून से ऊपर वो भी नहीं है जो कानून में अपनी, कानून के लिए अपनी सेवाएं दे रहे हो। सरकार की गलती है, क्यों आयोग यहां पर नहीं बनाया, रवि राजपूत जी कह रहे हैं। सरकार बहुत बुरा कह रही है, ठाकुर सुभाष ये कह रहे हैं, ये तो गलत बात है, अंकुश शर्मा यहां पर कह रहे हैं। और, और अपनी प्रतिक्रियाएं अधिक से अधिक दे ताकि हम जान पाएं कि आखिरकार क्या प्रदेश की जनता सोच रही है। बीजेपी तो गयो, ये बंटी ठाकुर कह रहे हैं। अग्नेश भाटिया कह रहे हैं जय संविधान, और रोशन डोगरा कह रहे हैं राइट। आर एस जमवाल कह रहे हैं तरीका गलत था स्ट्राइक का। देखिए यहां पर जो धाराएं लगी है वो यही लगी है कि सम-, सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया गया है, हथियार काइंड ऑफ थिंग्स जो है वो रखी गई है। और शाम को जब उन्होंने लाइव किया देर रात को, तो उन्होंने ये कहा कि भाई हम शस्त्र अगर उठाने होंगे ना तो हम शस्त्र भी यहां पर उठाएंगे, हमारे पूर्वजों ने भी उठाए, हम भी उसे उठाने से यहां पर गुरेज नहीं करेंगे। तो कहीं ना कहीं जिस तरह का रुमित सिंह ठाकुर का स्टाइल है वो स्टाइल इन पर भारी यहां पर पड़ता हुआ दिख रहा है। ये यहां पर कह रहे हैं, अ, राजेश शर्मा सिरमौरी जी, अ, स्वर्ण आयोग के विचार की क्या क्या है, dirty politics by CM Ajay Thakur कह रहे हैं। रवि प्राशर कह रहे हैं क्रिमिनल शुड बी पनिश्ड, समाज के अंदर नफरत फैलाने का काम किया इन लोगों ने, राजीव कुमार कह रहे हैं। संजय ठाकुर कह रहे हैं चोरों की सरकार भाई को कुछ नहीं होना चाहिए। उपेंद्र शर्मा कह रहे हैं जय भवानी। रवि राजपूत कह रहे हैं जो भी हुआ है सरकार की गलती है, उसके लिए सरकार दोषी है। शुभी कह रहे हैं यहां पर शांति से प्रदर्शन करना था।